आदरणीय बहनों भाइयों, मैं पंडित दिनेश नारायण पांडे ग्रहवाणी चैनल पर आपका हार्दिक अभिनंदन करता हूँ, स्वागत करता हूँ। एक बार प्रेम से बोलिए जय माता की।
बहनों भाइयों, सितंबर माह की शुरुआत से pitrapaksh प्रारंभ हो रहा है, shraddhpaksh प्रारंभ हो रहा है। shraddhpaksh का पालन सभी को करना चाहिए। इससे आप पितृ ऋण से मुक्त होते हैं। और अगर व्यक्ति पितृ ऋण से मुक्त नहीं हुआ तो दैवीय कृपा भी ऐसे व्यक्ति को नहीं मिल पाती है। इसलिए परम आवश्यक है पितृ ऋण से मुक्त होना। और महीने के 16 दिन, ये जो श्राद्ध पक्ष के 16 दिन हैं, ये साल में एक बार ही आते हैं, तो इनका भरपूर सदुपयोग करना चाहिए। बहनों भाइयों, दिमाग में एक सवाल उठता है कि पितृ पूजा और देव पूजा, इनमें क्या फर्क है? क्या सिर्फ देव पूजा से हमारा काम चल सकता है या पितृ पूजा भी परम आवश्यक है? तो पहले बताऊंगा अंतर, दोनों में क्या अंतर है। और ये मैं पहले बता चुका हूं कि पितृ पूजा परम आवश्यक है। देव पूजन का लाभ तभी मिलता है जब पितृ पूजन व्यक्ति करता है, और उसके लिए 16 दिन निर्धारित होते हैं वर्ष में। इसके अलावा भी कुछ अन्य तिथियां होती हैं, उनमें भी आप पितरों का स्मरण पूजन करने करें और दान करें। तो अंतर बता दूं बहनों भाइयों, पितृ पूजा वंशजों के, आपके जो वंशज हैं, पितृ हैं, आप अपने पितरों की पूजा तभी कर सकते हैं जब आप उनके वंशज हैं। इस बात को समझें। और देवों की पूजा कोई भी कर सकता है, पितरों की पूजा वही करता है जो उन पितरों का वंशज है। दूसरी बात, देव पूजा आप उत्तर या पूरब की ओर मुंह करके करते हैं, जबकि पितृ पूजा आपको दक्षिण मुख करके करनी चाहिए। देव पूजा में कई तरह के उपचारों की व्यवस्था है, जैसे पंचमोपचार, हाँ, षोडशोपचार, इसके अलावा राजसोपचार, चौसठोपचार आदि के द्वारा की जाती है। लेकिन पितृ पूजा में इन सब उपचारों की आवश्यकता नहीं रहती। देव पूजा सव्य होकर के की जाती है। यदि यज्ञोपवीत धारी हैं आप तो जनेऊ को बाएँ कंधे पर डाल करके दाहिने हाथ के नीचे कर लेने की स्थिति रहती है, जो सामान्य स्थिति रहती है। इसमें देव पूजा की जाती है, लेकिन पितृ पूजा में इसका उल्टा हो जाता है, यानी यज्ञोपवीत को दाहिने कंधे पर रखा जाता है और बाएँ हाथ को ऊपर उठा लिया जाता है, यानी बाएँ हाथ के नीचे जनेऊ रहता है। पितृ पूजा में होता यह है कि कमर के दाहिने भाग में नीवी बंधन किया जाता है, जबकि देव पूजा में कटी के वाम भाव बाएँ हिस्से में नीवी बंधन किया जाता है। नीवी बंधन का मतलब धोती धारण करते समय अगर आप पितृ पूजा कर रहे हैं तो आप नीवी बंधन दाहिने हिस्से में करेंगे और देव पूजा में बाएँ हिस्से में किया जाता है। पितृ पूजा में बायां घुटना जमीन पर लगाया जाता है, जबकि देव पूजा में दाहिना घुटना जमीन पर लगा करके पूजन किया जाता है। देवताओं के लिए चतुष्कोण मंडल बनाया जाता है, जबकि पितरों के लिए गोलाकार बनाया जाता है। देवताओं के लिए दक्षिणावर्त मंडल बनाया जाता है, यानी क्लॉकवाइज बनाया जाता है, और पितरों के लिए वामावर्त बनाया जाता है, एंटी क्लॉकवाइज बनाया जाता है। देव पूजा में गंध, जल, धूप आदि क्लॉकवाइज क्रम से दिए जाते हैं, जबकि पितृ पूजा में उल्टे एंटी क्लॉकवाइज दिए जाते हैं। इस चीज को समझिए। गंध, जल, धूप आदि देव पूजन में क्लॉकवाइज दिए जाते हैं और पितृ पूजा में एंटी क्लॉकवाइज दिए जाते हैं। पितृ पूजा में शुद्ध क्रिया बहुत आवश्यक है। पितर वाक्य और क्रिया शुद्ध होने पर ही अपनी क्रिया को स्वीकार करते हैं, जबकि देवता के पूजन में भावना शुद्ध होनी चाहिए। यानी पितृ पूजन में आप अपने पितरों का शुद्ध उच्चारण करेंगे, उनके नाम का उच्चारण करेंगे, गोत्र का उच्चारण करेंगे शुद्ध। जबकि देव पूजन में आपके वाक्य भी शुद्ध नहीं है, केवल आपकी भावना शुद्ध है, तो आपका जो पूजन है देवता स्वीकार करते हैं, लेकिन पितृ स्वीकार नहीं करते हैं।
क्रिया और वाक्य, इनमें कोई त्रुटि हो जाए तो देवता तो प्रसन्न हो जाते हैं, लेकिन पितृ नहीं प्रसन्न होते हैं, क्योंकि पितृ भावना से अधिक वाक्य और क्रिया पर ध्यान देते हैं। तो इसलिए पितृ पूजा में योग्य आचार्य को बुला करके श्राद्ध करें, और नहीं तो खुद करना है तो शुद्ध भाषा में, नहीं संस्कृत पढ़ सकते हैं तो हिंदी में करें, लेकिन शुद्ध भाषा में अपना गोत्र, अपने पितरों का नाम लेते हुए करें। यह है पितृ पूजा और देव पूजा में अंतर। बहनों भाइयों, सुखी रहें, समृद्ध रहें। श्राद्ध पक्ष से संबंधित और जानकारियां लेकर के शीघ्र उपस्थित होऊंगा आपके सामने। बहनों भाइयों, आप सुखी रहें, समृद्ध रहें। इसी मंगलमयी कामना के साथ आपसे विदा लेता हूं। एक बार प्रेम से बोलिए जय माता की।